तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें nifty 50 की तो आप देख सकते हैं आज लगभग हमें एक परसेंट की यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। ये एक स्क्रीनशॉट लिया हुआ है जहाँ पे आपको nifty जो है 17,924 देखने को मिल रहा है। ऑल दो अभी की मैं बात करूं जिस समय वीडियो बना रहा हूं ये 17,900 के नीचे भी हमें फिसलता हुआ देखने को मिल चुका है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर वो कौन-कौन से रीजन है जिसकी वजह से हमें मार्केट में गिरावट देखने को मिल रही है, और फाइनली फिर हम वहां पे एक टेक्निकल चार्ट में भी देखेंगे कि अगर इसका कहीं पे सपोर्ट बनेगा तो वो कौन-कौन से लेवल्स होंगे जहां पर nifty जो है आपको बाउंस बैक करता हुआ देखने को मिल सकता है। चलिए यहाँ पे सबसे पहले रीजन को हम देखें तो आप देख सकते हैं कि क्रूड ऑयल के जो प्राइस है वो हमें काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, और क्रूड ऑयल के प्राइस के बढ़ने का सीधा-सीधा जो रिफ्लेक्शन है वो आपको देखने को मिलता है इन्फ्लेशन में। यानी कि अगर इन्फ्लेशन बढ़ेंगे तो वो आपकी इकोनॉमी को, कंट्री की इकोनॉमी को वो खाते हैं। तो यानी कि अगर इन्फ्लेशन अगर बढ़ता हुआ आपको देखने को मिलेगा तो उसका इम्पैक्ट जो है आपकी इकोनॉमी में देखने को मिलता है, और मार्केट कुछ नहीं है, वो एक मिरर इमेज है देश की किसी भी कंट्री की इकोनॉमी का। तो यानी कि उसका भी इम्पैक्ट आपको यहाँ पे मार्केट में देखने को मिलता है। अभी की अगर हम बात करें तो क्रूड ऑयल के जो प्राइस है यहाँ पे ब्रेंट की अगर बात किया जाए तो लगभग 87 डॉलर पर बैरल हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पे ये रिपोर्ट आप देख सकते हैं गोल्डमैन सैक की रिपोर्ट है जिसमें ये एक्सपेक्टेड है कि ये जो प्राइस है ये आपको 100 बैरल, 100 डॉलर पर बैरल भी बढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट रीजन मुझे समझ में आता है वो है आपका बजट। आप देखिए यहाँ पे बजट को लेकर के मैं लगभग नवंबर से वीडियो में बार-बार इस चीज़ को मैं स्ट्रेस देने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको वहां पे कैश पे बने रहना है। रीज़न, रीज़न यही था बजट, क्योंकि बजट के पहले एक अच्छी खासी आपको वॉलेटिलिटी जो है तो वो देखने को मिल सकती है, जैसा कि हमें लास्ट टाइम भी देखने को मिला था। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पिछले साल का ट्रेंड है, जनवरी दो हज़ार, बीस जनवरी 2021 से लेकर के 29 जनवरी 2021, और इस बीच में आप देख सकते हैं nifty में हमें लगभग 7% का डाउनफॉल देखने को मिला था। ये बजट के पहले की कहानी है और बजट के बाद आप देख सकते हैं कि nifty ने कितने शानदार रिटर्न दिए हैं। आप उस समय देख सकते हैं, उस समय पर nifty अगर यहाँ पे देखें ये जो लो बनाया हुआ था तेरह हज़ार पाँच सौ छियानवे का था, और आज की डेट में आप देखेंगे nifty हमें कहाँ ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली मैं इस चीज़ को इसीलिए बार-बार स्ट्रेस कर रहा था कि आपको बजट के समय पर कैश पे बने रहना है। बजट के पहले एक वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है। क्यों? क्योंकि अगर इस वॉलेटिलिटी में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप देख सकते हैं कि कितने शानदार आपको लॉन्ग रन में रिटर्न मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे यूएस का जो ये ट्रेजरी यील्ड है आप देख सकते हैं 10 ईयर में, टेन ईयर का जो ट्रेजरी यील्ड है आप देख सकते हैं ये जो है तो बढ़ते हुए हमें 1.87% तक देखने को मिल रहे हैं। वन ऑफ द रीज़न ये भी कंसीडर किया जा सकता है कि ये भी एक रीज़न हो सकते हैं यहाँ पे गिरावट पर। और अगर ग्लोबल क्यूज़ को अगर हम देखा जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक वॉर जैसी कंडीशन यहाँ पे बनती हुई हमें देखने को मिल रही है और यहाँ पे जो है तो ये प्रिडिक्शन लगाए जा रहे हैं कि Russia could attack Ukraine at any point. तो नो डाउट कोई भी वॉर जैसी कंडीशन अगर बनती है तो वो एक नेगेटिव सा सेंटिमेंट जो है ग्लोबल ग्लोबली जो है तो वो जनरेट करती हुई देखने को मिलती है। तो ये भी एक नेगेटिव सा सेंटिमेंट आपको बनता हुआ देखने को मिल सकता है। आइए अब हम यहाँ पे nifty में एक बार ट्रेंड को देख लें। देखिए पिछले वीडियो में मैंने क्लियर कट बताया था कि nifty जो है बहुत तेज़ी से यहाँ पे रिकवरी किया है और आप देख सकते हैं इसी चैनल में रिकवरी हमें करता हुआ देखने को मिला है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये एक रेजिस्टेंस लाइन हमें देखने को मिलती है और उसके अलावा ये भी एक रेजिस्टेंस लाइन है और यहाँ पे nifty का हमें सपोर्ट लाइन दोनों ही मीट करते हुए यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। और यही रीज़न है कि यहाँ से जो है तो एक रेजिस्टेंस, ऑल्दो यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस है, मैंने इसको ड्रॉ नहीं किया है, अभी मैं ड्रॉ कर देता हूँ, आप देख सकते हैं ये भी एक रेजिस्टेंस लाइन हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पे मतलब एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस था और nifty जो है तो एक रेजिस्टेंस को यहाँ पे फेस करता हुआ देखने को मिला है। और आप देख सकते हैं कि इस सपोर्ट लाइन को भी nifty ने यहाँ पे इस कैंडल के थ्रू ये ब्रेक कर दिया है। बात करें इसके सपोर्ट की तो मैंने पहले भी बोला हुआ था कि शायद आपको ये 17,750 तक भी जाता हुआ देखने को मिल जाए, लेकिन अभी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो आपको सपोर्ट देखने को मिलते हैं ये एक सपोर्ट आपको 17,700 पर देखने को मिल सकता है। फर्दर बात करें तो यहाँ पे 17,000 आपको 500 का भी ये एक सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। ऑल्दो यहाँ पे एक आपको 50 डेमा का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, 17,000 ये लगभग 622 का ये एक सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा है। एंड इन द एंड अगर हम बात करें तो ये होगा हमारा 17,000 का फाइनल अल्टीमेट सपोर्ट। तो मुझे लगता है कि एटलीस्ट यहाँ पर तो एटलीस्ट nifty को सपोर्ट लेना चाहिए अगर वो इन सारे सपोर्ट को ब्रेक करता है तो। बाकी ऑल एंड ऑल मैं यही करूँ कहूँगा कि एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये आपके सामने, क्योंकि ये जब कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो काफ़ी भागे हुए होंगे और आप उनको लेना चाहते होंगे बट ले नहीं पाए होंगे, तो डेफिनेटली एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। कुछ ऐसे ऐसे स्टॉक भी हैं जो Q2 की अगर बात करें, Q3 की बात करें, Q1 की बात करें, शानदार नंबर दिए हैं उन्होंने, बहुत अच्छे रिजल्ट दिए हैं और उनमें भी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी, लेकिन वो अभी गिरावट का शिकार हैं। जैसे बात करें हम माइंडट्री की तो आप देख सकते हैं माइंडट्री में भी हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बनती हुई देखने को मिल रही है। वहीं LTTS की बात करें, नंबर काफ़ी अच्छे थे लेकिन एस्टिमेट को बीट नहीं कर पाए, तो इसलिए वहाँ पे भी एक गिरावट है। बाकी HCL टेक की बात कर लें, विप्रो की बात कर लें, HDFC बैंक की बात कर लें, तो ये सारे जो हैं अच्छे अच्छे स्टॉक, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक आपको यहाँ पे करेक्शन में अवेलेबल हैं, तो आप चाहें तो उनमें इस अपॉर्चुनिटी का एक फ़ायदा ज़रूर उठा सकते हैं। चलिए ऑल एंड ऑल अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरीके का क्वालिटी कंटेंट मैं आपके साथ शेयर करने के लिए मोटिवेट होता रहूँ। Thank you very much.